कि आपका स्वागत है शांनु के ब्लोग में तो कैसे हैं आप लोग उमीद है गल्य होंगे तो आज का इस ब्लोग में हम आपको दिखाने वाले हैं जो यह परचार गाड़ी आप लोग देख सकते हैं इधर यह परचार करने आया हैं अडमी लोग को मतलब एक जूट करने के वहाज़ के लिए तो कुछ रात को मतलब प्रोग्राम चलाते हैं जिसके पारन से मतलब सो अब तो रात का प्रोक्राम नहीं दीखा is对 Vergleich को इंदर देख सकते हैं जादी का तो आज हमारे साथ हो एक बाबा आगे है तो इंके बारे में पुछते हैं तो बाबा आपका नाम बता दिए मेरा नाम हो जाता है सीव राम गोप और कहां से आये हैं आप लग घागरा थाना से गुमला जीला से और किस उदेश से आये हैं किस क्या संस्था चला रहे हैं आप लोगों ने जरू सुना होगा कि एकल भियान एक बहुत बड़ा संगठन है जिसके माध्यम से पूरे भारत वर्ष में एकल बिद्याले चलाया जा रहा है संगठन का अदेश है जिस ग्राम में एकल बिद्याले चलाया जाता है उस बिद्याले ग्राम में प्रभु सिरी राम चंदर जी का आगमन हो बर्मन हो और उस बिद्याल में पठन पाठन करने वाले 5 साल से 14 साल के पालग वाली गाउं को कुछ सिख्षा दिख्षा मिले और साथ ही बड़े गुभी को भी कुछ जानकारी हासिल हो यही उद्दे से प्रभु सिरी राम चंदर जी का भर्मन आगमन हर गाउं हर टोला हर मह अल्ला में कराया जा रहा है अच्छा दनियावाद बाब मां और मेरा भाई इधर पुजा करते हुए तो सुनिये दोस्तों कैसे पुजा करते हैं आज देखिए तो दोस्तों यह पत्थल जो देख रहे हैं यह राम से तु फूल का निर्मान हुआ था वो पत्थल है जो की पानी में तेरता है आप दो देख सकते हैं यह किस प्रकार से दिखाए ज़रा है है तो यह गाड़ी उदर प्रस्तान हो रहा है अपना घर तो इन लोग को हम लोग बोलते हैं बाई-बाई तो चलिए गाईस हम लोग इनको वाई-बाई तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो था वह कैसा लगा गाइज तो कमेंट में बताइए और हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएए और बेल लाइक को दबाते दोस्तों ताकि हमारा वीडियो आपको मिलते रहे और हम लोग मिलते हैं आगले